ऐसे ही काता नाम ये कंभो दिवाल है जैसा ही रंगो रूप है पैसा ही माले खबर क्या है आज की सबसे बड़ी खबर है चीन सीमा पर चीन के भारत के रिष्टे सुर्खियों में है चीन एक और तयारी कर रहा है अमेरिका के साथ सीधे सीधे लड़ाई तो नहीं कहेंगे लेकिन हां आतमेर बनने की चिप वो मुद्दा है क्या भारत और चीन के करताओं के अच्छे दिन और बढ़ेगी क्या दूद की कीमत थोक महंगाई में रिकॉर्ड गिरावट कि क्या है माईने गहरी मुश्किल में फस गया वाई जूस अमेरिका में महंगाई घटने से लोटी बाजारों में रॉनक और चीन पर कितनी गहरी है भारत की निर्भरत चीन आज की सबसे बड़ी ख़बर है लेकिन शुरुबात बैंकों से एक अच्छी ख़बर से एक रहत देने वाली ख़बर से रिजर्ब बैंक की तरफ से पॉलिसी दरों में हो रही लगातार बढ़ातरी के साथ बैंक भी कर्ज और जमा दोनों पर ब्याजदरें लगातार कर दिया है वरिष नागरिकों के लिए अगर आप देखें तो यह दर और उंची है कई बैंकों में तो आठ फीसद तक का इस तर आ गया है चोटे बैंक कई ऐसे हैं जो बड़े बैंकों के मुकाबले जाधा डिपॉसिट पर ब्याज दे रहे हैं बात एक ही है कि जाध स्या बैंकों में खराब रेटर्न की या उनकी बचत पर कम रेटर्न की के समस्या से परेशान थे उनके लिए वक्त कुछ इस तरह से बदला है हलाकि ब्याज देरे बढ़ने की प्रक्रिया का नुकसान दूसरी जगे हो रहा है लेकिन जमा करताओं के लिए इस समय एक बहतर मौक यह है कि आप अपनी पुरानी लो इंटरेस्ट एफडी को खतम करें और एक नई एफडी करा लें क्योंकि हो सकता है आप आट से नौ फीजदी तक के ब्याज दर की सीमा में पहुंच जाएं क्योंकि बैंकों ने पिछले मई से लेकर अभी तक रिजर्ब बैंक की तरफ से में बढ़ुत्री को दोनों तरह से पासान किया है लेकिन जाधा तेजी से बढ़ुत्री की गई है बचत पर ब्याज दरों में और बैंक अप चुंकि बचत की कमी जहल रहे हैं भारत में बैंकों में बचतें गिर रही हैं जो कोविट के दौरान बढ़ी थी क्योंकि लोग अब अगली ख़बर दूद की महगाई से जोड़ी देश में चारे की कमी की वजह से पहले ही देश में दूद की कीमतों में बढ़ोत्री हो चुकी है और पशूचारे की कमी की वैसे दूद का और महगा होना तय है इस बीच पौर्ट्री और दोग ने भी ये मांग किया है कि मक्के के निर्यात पर रोक लगा देनी चाहिए सर पशूचारे की अचानक इतनी कमी क्यों हो गई कई सारे वजहों से एक तो मांसून की असफलता के कारण दूसरा पशूचारे में इस्तेमाल होने वाले बहुत सारे अनाज जिन की कमी भी थी और उनके निर्यात का भी मुद्दा था पशूचारे की कमी का जो आकड़ा सरकार ने संसत को बताया है आईसे आर के इंडिन ग्रास लेंड फार्डर रिसर्च इंस्टिटूट की तरफ से उसके हिसाब से जो हरा चारा है उसकी कमी 11 से 23 फीसदी के बीच है और जो कंसंट्रेट है जो मिला कर बनाया जाता है वो करी आदूद के इस तरह तक पहुँच रही है किन सरकार की तरफ से ये बात कोशिश भी की गई है कि चारे किया पूर्त किसी तरह से बढ़ाई जाए लेकिन वो इतनी आसानी से संभव नहीं है अलग-अलग राज्जियों से पशूओं के लिए चारे की उपलब्धता सुनिश कारण और अब ये मांग शुरू हुई है कि भारत से गेहूं और चावल की तरहे ब्रोकन राइस और गेहूं की तरहे कॉर्ण के निर्यात पर भी रोक लगा दी जाए क्योंकि भारत की जो प्रमुख पॉल्ट्री उद्यों के केंद्र हैं उन सब जगहों पर कॉर्ण की कीम और पॉल्ट्री दोनों में कच्छे माल्की और उनकी मुख्या फाडर की महगाई दिख रही है और वो महगाई आपको भारत के महगाई के आंकड़े में भी दिखाई देती है अब आज एक ऐसी ख़वर थोक महँगई जो अच्छी भी है और खराब भी है अच्छी इसलिए आप मान सकते हैं क्योंकि महँगई कीमते रिटेल से भी नीचे जो फरवरी 2021 के बाद सबसे निचला इस तरह है इससे पहले अक्टूबर के दौरान देश में थोक महिगाई 8.3 नौ फीसद थी थोक महिगाई में अचानक आई ये गिरावट मांग घटने का भी संकेत है और मांग सबसे जरूरी चीज है अगर मांग घ घटना आम तोर पर अच्छी खबर है पर वो महिगाई किस तरह से घट रही और किन परिस्थितियों में घट रही उसमें कुछ और भी संकेत है और इसलिए इन महिगाई के आंकडों को हम आज खुद्रा महिगाई पर हमने कल चर्चा की थी जिसमें खाद्य महिगाई दबाव बनी हुई है थोक महिगाई के आंकडों में भी आप फूड आर्टिकल्स के के लेवेल पर देखें फूड इंडेक्स अभी व्यूचाई पर है उसमें भी कई सारी चीज़ों की कीमते महिगी नें लेकिन बाकी जो घूए रहे निपर फछी और पावर की महिजदी स घटके 17 फीजदी के आसपास है, मैनिफेक्चर प्रोडेक्ट्स की महंगाई दर अभी भी 4.25 फीजदी है के आसपास थी जो 3.25 फीजदी के आसपास है, लेकिन प्रायमरी आर्टिकल्स में एक तेज गिरावट दिखाई दे रही है इस महंगाई दर में, ये गिरावट कई मा बाजार में आपूरती के इस तर से समस्याओं के समाधान का संकेत भी है, लेकिन ये ही आपूरती के इस तर से समस्याओं का समाधान मतलब है कि जिन चीज़ों की शॉल्टेजिस थी या जो अंतराश्टी इस तर से जिनकी कीमते महंगी थी, कम उनकी धीमे धीमे बाजार मे आपूरती सामान ने हो रही है। लेकिन यही महंगाई मांग की तरफ से हमें एक बिलकुल दूसरी तस्वीर प्रस्तुत करती दिखाती है। इसके और इससे ठीक पहले इस साल की दूसरी तिमाही के GDP के आंकड़े आया और इन आंकड़ों में दो बड़े संकेत थे जिनके कारण भारत में GDP में काफी तेज गिरावट आई दूसरी तिमाही में भारत के manufacturing industry में contraction आ गया यानि उसमें उत्पादन बढ़ने के बजाए दिखाई दिया अब इनमें जो हम करीब से देखते हैं सेप्टेमबर और अक्टूबर के आक्ड़ों में अक्टूबर में शुब हम जितने primary articles हैं महंगाई को अगर WPI महंगाई को अगर हम IAP की रोशनी में उत्पादन की रोशनी में देखें तो ये तस्वीर थोड़ी सी स साफ होती दिखाई देती और यहां से भारत की में एक बड़ा ब्राट बेस्ट स्लोडाउन कई सारे उद्योगों में फैला हुआ स्लोडाउन या कई सारे उद्योगों मांग की जबर्दस्त कमी निकल कर सामने आती जिसे primary goods जिसकी inflation में जिसकी महंगाई में हमने महंगाई म आई और वही प्राइमरी जो जरूरत की चीज़े हैं उनमें लेकिन उनके उत्पादन में भी IIP में गिरावट आई इंफ्रास्ट्रक्चर और कांस्ट्रक्शन सेक्टर सेक्टर में भी केवल एक फीजदी के उत्पादन में बढ़ोत्री दिखाई दी अब इसे भीतर से द अधार पर क्योंकि उपयोग के अधार पर हमारे लिए समझना जरूरी है हम इस महंगाई को खुद्रा महंगा थोक महंगाई के आकड़े को उपयोग के आधार पर भारत के उत्पादन से जोड़ने के कोशिस करते हैं आपेरल यानि कपड़ों की का उत्पादन 37% गिरा 37% गिरा बिजली मशीनरी के उत्पादन में 33% की गिरावट है चमले के उत्पादन में 24% की गिरावट है फार्मा प्रोट्रक्स के उत्पादन में 21% की गिरावट है यहां तके बिजली का उत्पादन भी अक्टूबर 2022 में केवल 1.2% की बढ़ोतरी दिखाता है जो कि सप्ट स्लोडाउन का मांग में गिरावट का सबूत है और शायद इसका संकेत हमें GDP के आंकलों ने दे दिया था और जो हमारे पास अगले दो तिमाही के आंकलों भी मौझूद हैं वह बता रहें किया फेस्टिवल सीजन भी चला गया त्योहारों का सीजन भी गया शादियों का सीज ज़स्था में मांग की कमी अगले कुछ महीनों में में और तेजी से गहरा सकती है क्योंकि और बड़ी सबसे बड़ी बात है कि भारत के निरयात भी सिखड़ चुके हैं टूटे हुए हैं कई सारे भारत के निरयात के इलाकों में फैक्ट्रियों के पास अब आर नहीं इस संकेत मिल रहे हैं मांग नहीं होगी तो निवेश नहीं होगा निवेश नहीं होगा तो रोजगार नहीं होगे तो अगर आप देखें तो यह बड़ी ख़बर है इस हिसाब से कि महगाई कम होना भी अच्छा नहीं है अब ख़बर new economy से new economy मतलब की startup ये लगातार दिक्कतों में फस रहे हैं लगातार money central के अगर आप नियमित दर्शक है तो आप जानते होंगे कि शुरू बात से हम आपको इस पर आगहा कर रहे हैं उसका कुछ हिसा चुकाने के लिए अपनी अमेरिका की संपतियों को बेजने रिपोर्ट की मानिन तो बैंको ने कंपनी से साफ कह दिया है काई सारी चीज़ें बहतर नहीं हो और अब धिमेधी में चीज़ें बाहर फिसल रही है पहले चीज तो ही कि जो एक दसनलो दो बिलियन डॉलर का रब डालर का लोन बाइजूस ने अंतर अश्टी बाजार से उठाया था जो लाइबोर प्लस फाइपरसेंट के असपास था वो गहरे डिसकाउंट पर है वो असी सेंट के असपास ट्रेट कर रहा है और इसमें लोन क दर्मे गिरावट के कारण जितने बड़े लेंडर हैं उनमें एक बड़ा हिस्सा अब बाइजूस को इस लोन की रिस्ट्रक्चरिंग करने की जाज़त देने के लिए तैयार नहीं है बाइजूस की वित्ती स्तिती खराब है कंपिनी अपने नतीजे चिपा रही थी कंपिन के लिए बहुत चुनौती बात होती है कि जब उसके लोन को रिस्ट्रक्चर करने के लिए या उसके लोन का भुक्तान टालने के लिए कुछ जाधा ब्याज़ पर भी उसके लोन का भुक्तान टालने के लिए लेंडरस मना कर दें बाइजूस वहां इस ट्राप में जाकर फ में हुज ग्रोफ और पोटेंशल बिल्ट किया था और वो बिल्ट इन निवेशक 粉 बना कर उसे इन निवेशकों को दिखाया गया था और अंतराश्ट्री बाजार से कर्ज भी लिया गया था भारत में किसी स्टार्ट अप के लिए हाल-फिलाल के वर्षों में कर्ज की ऐसी समस्या आना अंतराश्टी बाजार से कर्ज की ऐसी समस्या आना पहली बार दिखाई दे रहा है और अगर बायजूस ने कर्ज नहीं चुका आया तो जैसी आपने पिलर्स के जरी अपना करज उठाया था उनसे इस करज की खरीद की थी। पेटियम के स्टाक की जो हालत है जिस पर हम लगातार चर्चा कर रहे हैं अपने अधिक तम मूले से तो नीचे है ही निवेशकों का बड़ा नुकसान हुआ है पेटियम ने अपनी तरफ से इस बाइबैक को लाते हैं विल्कुल नई कंपिनी है और उसे बाइबैक को लाते या कंपिनी उसकी कीमत को प्रॉप अप करना चाहती है और इसलिए आज आप फर्क देखें कि स्टाक करीब अभी की स्टिती में अगर मैं रेट देख पा रहा हूं तो 529 रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा है लेकिन पेटियम इसे 810 रुपए पर शेयर के लेवल पर बा होगा तो शायद शेयर के प्राइस को प्रॉप अप करने की का और आगे बढ़ाने की मदद मिलेगी पेटियम ने ये भी कहा है कि उसका उसके परफार्मेंस अच्छी है उसका कैश फ्लो आने वाले समय में आने वाला है और इन सारी जरूरतों को देखते हुए भी कंपनी क पाया था और जिस प्राइस पर बाइबेक कर रहा उसमें बड़ा अंतर दिख रहा है पहरी चीज नोट करने वाली है और दूसरी चीज है कि कंपिनिया यह मान नहीं है कि बाजार में उनके उनके जितने शेयर उपलब्द हैं उतने ग्रहाक नहीं है और अगर बाजार में छोड़ेगे शेयरों की संख्या कम होगी तो शायद शेयर से थोड़ा सेंटिमेंट बहतर हो जाएगा राइट फ्ट होए करजों की वसूली जो है वो इतनी कमजोर क्यों है आमतार पर बैंक से जब कर्ज एनपिये बताता है कि भारत में बैंक अपने करजों को राइट इब करने के बाद किस तरह से आगे के मूब करते हैं किवल 13% करज की वसली हुई 10 लाग करोल रुपए के करज बैंकों ने अपने खाते से अपने वितिक अपनी बुक से हटा दिये हला कि तक्निकी तवर पर इन करजों को माफ नहीं किया गया है इन करजों की वसूली की कोशिश जारी रहेगी पर वसूली की कोशिश जिस नतीजे को लेकर 5 साल में सामने आई है वो किवल 13% है होता यह है कि जब कंपिनिया एक निरधारित समय के बाद करज नहीं चुका पाती है और वो नपिये में बदल जाते हैं तो बैंकों को रिजर बैंक के नियमों के तहट उस नुकसान के बदले अपनी पूंजी से पैसा निकाल कर डालना पड़ता है जिसको हम प्राविजिन की तरफ से सदन को जानकारी दीगी उस हिसाब से जो पिछले पांच साल में है कैश वसूली वो भुत कम रही है यानि नगदी के तो बैंक अपने बकाय करज का बहुत कम हिस्सा वसूल पाएं 13% में भी बहुत सारी एसेट्स हैं जिनको टेक ओवर किया गया जिने बाद में बेच कर उस पैसे को चुकाया जाएगा बड़ा बड़ा सवाल यहां पर यह है कि बैंक राइट आफ करने के बाद भी अपने करजों की वसूली नहीं कर पाते हैं इतनी सारी वेवस्ताओं के बाद बाद बारत में डेट रिकवरी टिबिनल है बारत में बैड बैंक बनाया से नाकुनों से निकल कर सामने आती है बैंकों की पूजी को अगर सरकार ने बजट से पैसा देती है तो पैसा दरसल टेक्सपेर का ही होता है किन्द सरकार ने कॉम्पेशन कमिशन यानि CCI के कानून में बदलाव के लिए जो प्रस्ताओं दिया था संसदी समीति ने उस प् तक नहीं 150 दिन के अंदर अंदर निप्टा लेना चाहिए उस पर फैसला दे देने चाहिए सर कॉम्पेशन बिल में सुधार के और कौन से बड़े सुझाव दी गए और इनका क्या असर होगा एक मात यह बिल का कम्पेशन कानून में किया गया है बाकी चीजों चीजों पे शायद कम्पेशन कानून में आगे बदलाव किया जाएगा तो सबसे महतुपूर्ण बदलाव यह है कि अगर एक कम्पिनी दूसरी कम्पिनी का विले करती है तो उसके मूल्य का मूल्यांकन करने के लिए एक नई विवस्था लाई जाएगी ताकि यह समझा जा सके कि जिस कम्पिनी के पास एक बड़ा बाजार हिस्सा था और एक नई कम्पिनी आई और उसने उसका अधिक्रहन कर लिया और उसके साथ बाजार में उसका एक अधिकार हो गया तो यह हलांकि यह इस बिल में ऐसा कोई प्रावधान इस पश्टूप से नहीं बताता है कि जो डील की यह वैलियू है उसका मुल्यांकन कैसे किया जायागा बाजार पर इसके असर क्या थार पर लेकिन मुल्यांकन का एक नया पहमाना इसमें डाला गया है दूसरी चीज है कि बाजार जो नियंत जो अधिग्रहन है उस अधिग्रहन के संदर में कम्टिशन कमीशन ने कंट्रोल कैसे होगा कंपिनी में किसी कंपिनी किसी कंपिनी पर कैसे कंपिनी पर कैसे कंट्रोल करेगी इसे डिफाइन किया है तीसरी और सबसे महत्वपून बात जो दिल्चस्प बात इसमें ये है कि जो बड़ी टेक कमपीनियां हैं जिन पर ऐसी उम्मीद की जा रही थी शुभ़म कि उनके मर्जर और अधिक ग्रहन के उपर लगाम लगाई जाएगी क्योंकि वो आते ही कमपीनियां बड़े पैमाने पर च्छा जाती हैं हमने स्टार्ट अप स्पेस में ये देखा और बड़े अधिक्रहन करती हैं वहाँ पर थोड़ी सी रियायत दी गई है और जो बड़े काल्टेल्स हैं उन काल्टेल्स को सक्ष्टी करने में एक कमप्टिशन बिल थोड़ा सा कमजोर दिखता है और यहा पर पनी क्या राय दिये अब चलिए अमेरिका में महगाई दर में लगातार दूसरे महीने आई गिरावट का सर दुनिया भर के बाजारों पर देखने को मिल रहा है पहले अमेरिकी और एस भाजारों में तेजी देखने को मिले फिर भारती शожалуй मजबूति के साथ खोले में क दॉलर में नर्मी आई और उसकी वएसे गोल्ड 9 महीने के उपरी स्तर पर पहुंच गया डॉलर में नर्मी की वएसे कच्छे तेल की कीमत में बढ़त आई अमेरिका में महगाई घटने से उम्मीद बढ़ गई है कि अमेरिकी सेंट्रल बेंक आने वाले दिनों में ब्याज़ महगाई घट रही है बढ़ रही है आप दुनों तरफ से देख सकते हैं घटने की दृष्टी से अगर हम इस शेर बाजार की निगाहों से देखें तो अमेरिका में खुद्रा महगाई में थोड़ी कमी आई जैसे भारत में खुद्रा महगाई में थोड़ी कमी आई लेकिन ये कमी को खतम करने के लिए सारी कमोडिटीज की कीमतें ततकाल बढ़ना शुरू हो गई यानि जो आज कमोडिटीज की कीमतें बढ़ रही है ये अगले दो महीने के बाद वापस इस महेंगाई में आकर जुड़ जाएंगी और यही वो महेंगाई का बड़ा डूम लूप होता है जिसमें सेंट्रल बैंक्स जाकर फस जाते हैं और इसलिए आमतर पर सेंट्रल बैंक्स कभी भी महेंगाई में थोड़ी गिरावट किसमें ब्याईदरों में बढ़ोतरी की प्रक्रिया नहीं रोकते हैं जो हम चुछ रहे हैं जब तक तोडेंगे नहीं तो महेंगाई टूटी नहीं है पहले चीज तो यह कि जैसे ही थोड़ी रियायत दिखती है डालर में कमजोरी आती है हमने सारी कमणर्टियों में बढ़ोतरी देखी है बाजार में डिमांड तो नहीं है कहीं भी ये कीमतों में वड़ोतरी फिर आकर महंगाई को फ्यूल करेगी दूसरी चीज़ ये कि अगर आप पैमानों के अधार पर देखें तो महंगाई में ये गिरावट कम से कम फेडरल रिजर्व के लिए तो किसी मायने में बहुत महत तो नहीं रखती क्योंकि सेंट्रल बैंक का जो एन्वल टागेट है वो दो परसेंट का है महंगाई की दरुस अधिका में हो रही हो इसे बहुत उतसाहित होते हुए नहीं दिखाई दे रहे हैं वो शायद अभी देखेंगे कि जब तक बाजार में पूरी तरह महंगाई को कम होने के अंतरधारना न बन जाए तब तक ऐसा तब तक शायद ब्याज़दरों में कोई बड़ी कटाउती ह प्रक्रिया नहीं रोकी जाएगी जो उनके लक्ष है महंगाई दर को नियंतरित करने के उन पर वो कायम रहेंगे पर निगाह हैं फिट चेर्मेन जीरों पावल की और फिट की अगली बैठक पर अब दुनिया के सारे बाजानों की निगाह इस बैठक पर होंगी अब दिन क सबसे बड़ी ख़वर बंद लगाये थे जिसके बाद चीन ने समी कंडकटर के मामले में आत्मेर बर बनने की दिशा में काम करना शुरू कर दिया था सर चीन का ये नया पैकेज किस तरीके का है चीन और अमेरिका के बीच चिप या सेमी कंडुक्टर को लेकर सीधी टकराओ शुरू हो गया है पहला टकराओ तो अपने अपने उद्योगों को ताकत देने के लिए है संदर भी यहां से इसका शुरू होता है कि जब यूएस प्र अनुदान देने का बिल था जो कि फेडरल गवर्मेंट के तरफ से दिया गया था और इसके साथ 24 अरब डालर के टैक्स क्रेडिट दिये गये थे अमेरिका में नई चिप मैनिफेक्ट्रिंग कंपिनीज को स्थापित करने के लिए यानि वहां तक आते आते दुनिया इमान अमेरिका की उद्यों को इलग रहा था कि चीन पर निर्भड़ता एक सीमा से ज्यादा नहीं चल सकती और उसे अपने सेमी कंडुक्टर उद्यों को तियार करना उप होगा जब अमेरिका सेमी कंडुक्टर उद्यों में पिछड़ा हुआ है चीन उस मामने में काफी आगे ताइवान उसका सबसे बड़ा प्लेयर है इसके बाद दूसरा जो कदम अमेरिका ने उठाया वो भुत सारे जरूरी उपकरण और तक्नीकों के निर्यात का था जो चीन के सेमिकंडुक्टर उद्योग को मिलते थे यानि तक्नीके और उपकरण तो अमेरिका में बनते थे पर सेमिकंडुक्टर चाइना में या ताइवान में बनते थे इस निर्यात के रोक के बाद चीन की सेमिकंडुक्टर इंडस्ट्री थोड़ा हिल गई है हिल इसलिए गई है क्योंकि यह महतुपून कच्चा माल है यह महतुपून तक्नीके हैं महतुपून मशीने हैं जिन्हें चीन को अभी अमेरिका से मिलने की कोई संभावना नहीं है यूरोप के भी कुछ सप्लायर हैं अमेरिका के रास्ते पर वो भी चलेंगे और वो भी ये तक्नीके आपूरती नहीं करेंगे ताइवान पर निरभरता चीन की भी बहुत जादा है तमाम रिष्टों खराब रिष् और चीन दोनों बड़े सेमिकंडुक्टर उत्पादक है पर जिन चीजों पर अमेरिका में निरभरता है उसके लिए कंपिनियों को बड़े बड़े फिसकल इंसेंटिव दिये जा रहे है और ऐसा चीन हाल फिलाल के दश्कों में पहली बार कर रहा है जब उसने किसी एक ख चीन चुनोती भी दिये यानि अमेरिका को WTO के मंच से चीन अब वहाँ पर विवाद में भी खीच रहा है क्योंकि चीन को लग रहा है कि अगर ये प्रतिबंद लंबे समय तक जारी रहे तो फिर सेमिकंडुक्टर इंडिस्ट्री के लिए बड़ा नुकसान होगा सर अब बात भारत और चीन की करते हैं सीमा पर विवाद है तवांग में दोनों देशों के बीच के जो रिष्टे है वो फिर से सुर्खियों में जब भी ऐसा कुछ होता है ततकाल वायकार्ट चाइना चाइना पर आयात बंद कर देना चाहिए ऐसी आवादें उठने लगत पर भारत में लोगों के दिमाग में टप अफ दमाइंड सबसे बड़ा सवाल है कि चीन दोस्त है या दुश्मन है रणनीतिक प्रक्रियाओं में माना जाए तो चीन भारत का सबसे बड़ा प्रतितंदी है सबसे बड़ी कट्रट चुन होती है और यह भारत के के जो रणनी दिल्ली के चावड़ी बाजार में ड़ते हैं जहां चीन सबसे बड़ा हिस्सा रखता है और यहां हमारे लिए समझना जरूरी है कि भारत की निर्भरता दुनिया की किसी और देश की तुलना में चीन पर बहुत गहरी है बहुत सारे लोग के सवाल जाने की कोशिस करते कि कि आखिर हम चीन पर की चीज़ों के लिए निर्भर हैं और शुम्म आपको आश्यर होगा जानकर कि हमारी स्ट्रेटिजिक डिपंडेंस चीन पर इतनी जाधा बढ़ती चली गई है उसका नतीज़ास हमारे सामने भी आया है जैसे ध्यान गवर से देखें भारत चीन से करी करीब 2021 इसमें 26 बिलिएन डालर के आसपास के इलेक्टराणिक एक्क्यूब्मेंट्स का इंपोर्ट करता है 26 बिलिएन डालर का इंपोर्ट चाहिना से आता है और इसमें Micro Assemblies हैं, इसमें छोटे पुर्जें हैं, इसमें डायोट्स हैं, इसमें ट्रांजिस्टर्स हैं, इसमें सेमी कंडुक्टर जैसी दिखने वाली डिवाइसेज हैं, इसमें Transmission Apartis हैं, इसमें TV कैमरा हैं, इसमें Cardless Phone है, इसमें Television है, Radio Radar Apartis हैं यह वो रणनीतिक equipment हैं, जिनके को लेकर अमेरिका चीन की company ओपर लगातार सवाल उठाता रहा है, लगभग 90, कुछ mobile phone components तो भारत में ऐसे हैं, जिनका 90% supply, 90% supply, चीन से हमारे पास आती है, अब यह निर्भरता भारत अपने PLI के करण भी और बाकी चीन के करण खतम नहीं कर प मशीनरी जिसकी हमें जरूरत पड़ती, 18 billion dollar का इंपोर्ट हम चीन से करते हैं, मशीनरी का, और इसमें important machinery इसमें optical riders हैं, pumps हैं, vacuum हैं, जो जरूरी उद्योगी कुछ पादन की जरूरी मशीनरी हैं, यह चीन से आती हैं, जो सबसे और गहरी निर्भरता जहां हो जाती, जिसका भारत तोड़ा भी तक नहीं निकाल पाया, वो है केमिकल्स और आगेनिक केमिकल्स की, 11 billion dollar के आगेनिक केमिकल्स हम आयात करते हैं, और इसमें बहुत सारी दवाएं हैं, इसमें amino compounds हैं, इसमें microbiome acids हैं, बहुत सारी दवाएं हैं, जिन पर हम को लेकर चीन पर, फार्मा इंड भारत के लिए बड़ी निरभरता है, तो अब अगर आप गौर से देखें, फाइबर, आप्टिक, फोटो और टेक्निकल्स चीजें हैं, बहुत सारे medical equipment हैं, इनको हम चीन समगाते हैं, जैसे से भारत में EV करान्ती होना शुरू ही, हमारी निरभरता बैटरी को लेकर चीन प बढ़ती चलीगी, थोड़ा सा हिस्सा आरन और स्टील का है, अगर आप ये पूरे प्रोड़ेट की प्रोफाइल देखें, काफी लंबी प्रोड़ेट प्रोफाइल है, क्योंकि भारत और चीन का कारोबारी काफी बढ़ा है, ये बताता है कि आपके पास जो भी सामान उप बढ़ात की, लगातार उस पर काम हो रहा है, उसके प्रियास कैसे रहे, उसका कुछ ऐसा प्रभाव होगा, जिसके चीन की निर्वड़ता कम हो सके हमारी, दूसरे तरह से देखते हैं, अगर आप भारत और चीन का दुपक्शी व्यापार देखें, पिछले साल 25 बिलियन ड भारत का निर्यात चीन को घटा और चीन से भारत का आयात बढ़ा है, जो करीब-करीब भारत का इंपोर्ट अगर ताजेया आकड़े में देखें, तो 90 बिलियन डालर के असपास चीन का एक्सपोर्ट है, भारत को 89, 46 बिलियन डालर है, जो जन्वरी से सप्टिमबर तक का आकड़ा हमारे पास है, तो जिन चीजों को लेकर चीन पर निर्भरता कम करने की कोशिश की गई थी, वहां जहां से हमें थोड़ा निवेश मिला भी, वहां भी हम चीन पर ज्यादा निर्भर हो गए, जैसे कि मुबाइल फोन इंडस्ट्री को देख लीजे, भारत ने कमपीनियों ने बढ़त ली है, और इसलिए भारत का मुबाइल बाजार देखिए पूरी तरह से चीनी कमपीनियों के हाथ में, तो ये लड़ाई थोड़ी सी लंबी है, और समस्या इसमें में जटल समस्या ये है, कि चीन अपनी अध्यों की पास पादन छमता के कारण इतन क्रिटिकल सेक्टर में, जरूरी सेक्टर में प्रवेश बनाया रख सकता है, उसे बढ़ाया रख सकता है, चलिए, तो एक लड़ाई तो वहां है, एक और चीज़ जिसमें महत्तुपों जोडने वाली जो अभी संसत को जानकारी दीगी चीन की चर्चा के संदर में, जो भी सेक्टर के अलग-अलग प्रोफाइल देखें, तो आपको हर बड़े और प्रम क्रिटिकल सेक्टर में चीन की कंपिनियों की मवजूदी दिखाई दियोगी, और यही हमारी सबसे बड़ी दुविधा, यही हमारा सबसे बड़ा असमन जैसे, कि हमें लड़ाई लड़नी कह कैसे रोका जा सकेगा, यह बड़ी दुविधा है, जो जब भी चीन के साथ सीमा पर कोई तना होता है, तो इस सवाल हमारे दिमाग में हमारे सामने घूम घूम कर बार बार वापस आता है, चलिए तो यह था हमारा आज का मनी सेंटरल, अब चल चल के आपको छोड़ जाते ह हैं, जा महंगाई दो गुनी, तीन गुनी है, हेडलाइन इन्फेशन के, यानि की रिटेल महंगाई से, वैसा ही एक खाना है, एक घर है, मसालों का, क्या स्थिती है, क्यों इतनी महंगाई है, सब कुछ पता रही है, आपको यह स्पेचल रिपोर्ट महंगाई के सबसे बड़े विलन, मसाले बन चुके हैं, वही मसाले जिनके भाव पर आप राशन खरीचते समय गौर नहीं करते, लेकिन पिछले साल के राशन के बिल में, मसालों के भाव को इस बार के बिल से मिला कर देखिए, आपको पता चल जाएगा, कि आटे और तेल क के दाम उतने नहीं बड़े हैं, जितनी बढ़ोतरी मसालों की कीमतों में हुई है, और राशन के बिलकुब बढ़ानी में सबसे बड़ा हात मसालों का ही है, अधिकतर मसालों के दाम बढ़ चुके हैं, साल भर पहले 100 ग्राम जीरा खरीदने के लिए जितने पैसे लगते थ इस बार 60 फीसद ज्यादा कीमत देनी पड़ी है, कुछ हैसा ही हाल सौफ का भी है, जिसके लिए पिछले साल के मुकाबले 50 से 55 फीसद ज्यादा पैसे लगी हैं, और लाल मिर्च के लिए 40 से 45 फीसद ज्यादा कीमत चुकानी पड़ी है, मसालों की इस महगाई की वैसे सिर्फ किचन का बजट नहीं बढ़ा, बलकि सरकार की परेशानी भी यही बढ़ा रहे हैं, रिटेल महगाई के आकड़े देख लीजे, पिछले 6 महिने से मसालों की महगाई दहाई के आकड़े में चल रही है, और बीते नौंबर में तो बढ़ा हुआ है, उपर से इस साल रवी सीजन में पैदा होने वाले कुछ मसालों की खेती भी कम है, जो बढ़ी हुई भाव को और हवा दे रहे हैं, जीरे को ही ले लिजिए, जीरे के प्रमुकुत पादक राज्य गुजरात में फसल का रखबा पिछले साल के मुकाबले क जिसमें गेहूं और तेल शामिल हैं, यानि वेवस्तुएं जिनकी कीमत थोड़ी भी बढ़ें, तो सरकार तुरंत हरकत में आ जाती हैं, तेल की महगाई को रोकने के लिए सरकार रह रहकर कदम उठाती रहती हैं, लेकिन मसाले लगातार महगे हो रहे हैं, और इनकी भाव खटने की उम्मीद भी नहीं हैं, मनिनायन के लिए मनोश कुमार कुमार